हलो दास्तों, नमसकार स्वाघाज आपका YAजS गूरुजी में बहुत सारे प्रश्ण राश्ताम के जितने भी ray exam होते हैं उनमें राश्ताम के प्रमुक मंडियां और ठस्लों से पूछे जाते हैं और कई प्रकार के प्रश्णों होते हैं ट्रिक भी मेरे पास है। लेकर ट्रिक से पहले हम समझेंगे। क्योंकि मेरा यह मानना है कि अगर आपने समझ रखा एक चीज को लिंक कर रखा तो आप कभी नहीं भूलेंगी। ट्रिक का एक नुकसान मखर्ण लेकिन क्या होता है एक है मिक्स हो जाती प्रकार राजस्तान की प्रहुत मंजिए तता पसले उनको यहाँ पर इस वीडियो देखने के बाद आपका एक भी प्रस्ट राष्तान की मंणीओं से और राष्तान की पता से गलत नहीं होगा यह मेरा दावा है तो चलिए शुरू करते हैं किस प्रकार से हम इनको याद रखेंगे पहले हम यहां पर मैं आपको पता देता हूं यह मैं समझाओंगा उसके बाद में जो क्यूस्टन से उठते हैं उनके बारे में मंडियों के बारे में पुरी जानकारी सबसे पहले अपन समझते हैं किस प्रकार से रास्तान की प्रमुक पसले हैं और मंडिया है और मैं आपको एक बाद कहता हूं यह वीडियो देखने के बाद आपका कोई भी क्यूस्टन गलत नहीं होगा जो आपसे पूछा जाएगा एक बाद ध्यान से इस वीडियो को मेरता कहां परता है नागोर में जहां नागोर में क्या हुई थी मीरा मेरता में हुई थी तो मीरा और जीरा दोनों कहां हुए मेरता में हुए तो मीरा का तो आपको याद रहता है यह मीरा नागोर के मेरता में हुई थी तो उसी प्रकार से आपको याद रहते हैं जीरा भी जीरा वहाँ पर होता है जहां पानी की मात्रा कम हो दूसरी बात पहली बात तो पानी कम हो दूसरी बात क्या है कि वहाँ पर पानी में नमक की मात्रा थोड़ी ज्यादा हो वही जगह पर जीरा होता है आसानी से हो जाता है तो ऐसी suitable position कहां पर है नमक रास्तान में कहां पर पा और यहां हमेरप नागोर weapons अबए तरीसे होगा कहुंत होगा अब इसमें क्या ट्रिग लगाने में पड़ी क्यों है सिंपल सी बात जहां मीरा मया मेलता मैं नागोर में जीरा भी नागोर में मेरता हैं समझ में अगे बाद जीरा का कुस्तन आएगा तो आप गलत नहीं जाएगा आपका दूसरा प्रसंद में संत्रा बहुवानी मंडी अब संत्रा को अपन देखते हैं दोस्तों एक बात हमेशा ध्यान रखना MP के समीप MP यानि मद्देप्रद मंडी रामगज मंदी यह सभी जलावार भी MP से टत्मे हो तो यह सभी जीलों में जो MP के समीप है वहां कौन सा उद्ध्यों होता है वहां खट्टी जो तरकारी होती मतलब खट्टे जो अपने वह बहुत हैं उनको फ्रूट होते हैं खट्टे जो फल होते हैं तो कोटरा संभाग में पढ़ती है लेकिन इसका जिला कौन सा है जहलावाड है ठीक है तो उस प्रकार से आप MP के समीब जितने भी जिले पढ़ते हैं वहाँ पर सबसे ज्यादा क्या होती है संत्रा तो संत्रा कहां हो जाएगी भवानी मंडी में ठीक है तो इसका ट्रिक पर पास जैसे प्याज कहां पर होता है राजस्तानी बात हां में कहते हैं कांदा कांदा कहां पर होता है यह प्याज है फोग데 लेकिन बिटता कहा है अलवर में अब अलवर को अपन क्या कहेंगे अलवर को अपन मानता है आलू ठीक है अलवर को अगर मान ले अपन आलू तो प्याज कहां जाएगा बैद प्याज वहीं जाएगा न यहां आलू रहेगा तो अलवर अपना आलू हो गया और प्याज हो गया आपका प्याज, तो जहां पर आलू होगा, वहीं तो प्याज होगा, तो प्याज घहां मिलेगा आपको, आलवर में, तो इस प्रकार से आप लिंक करके इसको याद रख सकते हैं, क्योंकि हमेसा आपने देखा हुआ क्या बनता है, आलू प्याज ये तो खाता है, तो आलू त तक प्याज ना डेले तब तक मजा नहीं आता तो हो गया लिंक, जहां पर आलू होगा, वहां पर प्याज होगा, तो आलू से अपना अलवर रहा गया, और प्याज से प्याज आ गया, यहां पर एक exception है, एक चीज में आपको बता दू, important है, क्योंकि जानकारी सारी लेना चाह है, तो आपको यहां कन्फूज नहीं होना है, आगे आता है सवाई माधुपूर, दोस्तों, अगर आपने से कोई भी जेपूर से कोटा गया होगा, तो बीच में क्या पड़ता है, सवाई माधूपूर, सवाई माधूपूर में क्या है, जैसे आप जेपूर से निकलेंगे उबेशने ट्रेनों के अंदर वो केते हैं सांगानेरी डाल सांगानेरी में आता है डाल फिर जैसे निवाई आता है वैसे आने लग जाते हैं पकोड़े निवाई में आलू बड़े और पकोड़े बहुत फेमस है फिर जैसे आप सवाई मादुपूर पहुंचेगी वहाँ यह सब चेंज हो जाता है और अम्रूद आया लग जाते हैं तो अम्रूद जो है और सवाई मादुपूर में बहुत ही फेमस तरीके से मिलते हैं और बिक्ते हैं तो सवाई मादुपूर के जो अम्रूद है तो बहु आगे आता है इसब गोल दोस्तूं सीव्टी सी बात है इसभ गोल इसभ गोल यानि सब कुछ गोल तो सबकुछ गोल कहां पे होगा इंसकों कर भी न 밤 तो से इस बोल कहा मिलेगा जालोर में नमाल में आपका इस बोल पाया जाता है यह इस प्रकार में अपका प्रश्ञ बनता है एक từ यह संत्रा वाली एक प्याज वाली अर्षिय दें बहुत जीमे मतलब जीरा और मेर्ता यानि कहां पे हो गया ये जीमे दूसरा आगे संत्रा भाव जाला में प्याज आलू अम्रूद सवा इसव गोल जालो और भगा सिंपल सा ये दोवा याद करना है जीमे संत्रा भाव जाला में प्याज, आलू, अम्रूल, सवा, इसब, गोबल, जालो, और भगा, अब दोस्तों जीमे से कैसे, जीमे का मतलब है, जीरा, जीमते हैं अपन, निमनतर आता जीमने जाते हैं, जीमे, कौन जीमे, संत्रा जीमे, कौन जीमे, भाव, भाव किसे कहते हैं, भाव कहते हैं, ये लावाड में तो जीमे संत्रा भाव जाला में और प्याज आलू प्याज आलू का वह ने पर बताये था प्याज अल् numb contain जालूर में और अम्रूद शवा अम्रूद कहां पे सवा कि लो अम्रूद जो है वह कहां प más निग्वेंगे आपको सवाय माधभुर में मिलें तोerson w आपको याद हो जाएगा जीरा कहां पर आपसे पूछता है कोई जीरा कहां पाया जाता है तो मेरता मेरता में संत्रा कहां कहां इसकी मंडी है तो संत्रा की भवानी मंडी में प्याज की मंडी कहां पर अलवर में हमरूत सवय मादूपुर में इससफ गुल की मंडी जालोर में तो यह प्रकार से अपन याद कर सकते हैं अब आगे आपन चलते हैं आगे और भी चीज़ी led़ दोPart us ओससे जारे नम्कीन शानल सबोर्स याल सो हतते हैं नम्कीन जब फेमस इंद तो नम्कीन के अंदर एक आता सब्सक्राइब करते हैंшее कि अधर क्या होता है अंधर तो मुंखली है उपर मिलता है नमकीन लेकmanship क्या हूं तो आगे आपन बढ़ते हैं वीकानेर के बाद आती है धनिया धनिया जो रामगज मंदी कोटब मिलता है मन्दी और भवानी मंदी दोनो मंदिया है ना जो इनके नाम है थीक है तो धनिया de रामगज मंडी कोटा में अब इनसको कैसे याद रखेंगे धनिया की मंडी कोटा में इसलिए है कि धनिया की जो बोरी होती है वो 40 किलो की होती है एक बोरी में कितना धनिया आता है 40 किलो अब जब 40 किलो आता है तो उससे क्या होता है यह बोलें कितना छोटा आया कितना छोटा बोरी होता है इसमें 40 किलो आता है तो जहां पर धनिया आया वहां पर आपको बोरी बनाना है बोरी कितना हो कि बने कि 40 कि 40 कि बोरी क्या होगी च चोटा जो जहां पर चोटा होगा वहीं कोटा होगा और कोटा में क्या है रामगज मंदी बिल्कूँ सीधी बात दूसरा ट्रिक अगर अपने इसका देखें तो रामगज मंदी यानि भगवान राम भगवान राम की जो मंदी है तो भगवान राम अपने कोन है धनी तो है अपने धनी कोन है केतना लोग भई मेरा तो धनी राम है अपने रास्तानी भासामी से बोलते है तो धनी धनी से होगे अपना धनिया और धनिया जो है वो कहा पायदा था रामगरी मंदी में तो दोनों तरब और आता है लुष्ण का बहुत बार पूचा जाता है लॉसस जो है इसकी मंडी है 12 में और 12 में एक जगह पड़ती है उसका नाम है छबड़ा अब एक बात पताओ मेरे को लवसून जो होता है उसके अंदर से क्या आती है लवसून से अमोंियम की बद्भु आती है उसमें थोड़ी समेल आती है तो लवसुन को बाहर नहीं रखते हैं, लवसुन को क्या रखते हैं, छुपा के रखते हैं, जैसे लवसुन को छुपा के रखते हैं, तो कहां रखते हैं उसको चबड़ा में, चबड़ा उदा उपर होता है, तो सारे लवसुन कहा रखा जाता है, चबड़ा में, तो इस प् आपको लौसुन को अपन चबड़े में रखते हैं उस प्रकार से यह हो गया चबड़ा बारा और आप वैसे भी आपको इसको याद रख सकते हैं और बारा की एक जाती है जो बहुत ज़्यादा फेमस है प्रजाती का नाम है आदिवाशी पजाती सहरिया तो उस प्रकार से भी आप याद रख सकते हैं तो यह हो गया आपका लौसुन चबड़ा में तब किस प्रकार से आपको यह चीज़ याद रखनी मतलब जो है लौसुन जो है वो कहां होता है अगर लौसुन जो आप रखते हैं कहां रखते हैं बारह चबड़ अगर आपन देखे जहलड़ा पाटन तो यहां पर अस्वगंदा से क्या बनता है अस्वगंदा यानि अस्व यानि क्या होता है घौढब के अंदर क्या लगी होती गहां पर जाला लगी उती मैं फ्रीकाषर प्रसुम पृषर बने तो लवृषर जो होता और विल्कुर यसी लिए कर सकते हैं, आपको लिंक करना है अनकी चीज़ों को, अब आगे आता है चोमु, चोमु के अंतर होता है आवला की मंदी है, दोस्तों के बस रियात करने के लिए आपने करते हैं, कि चोमु के जो लोग नेको, कौन सी बहसा है बोलते हैं, साद में क्लिण है सामध के अंदर हमान जी है जो ने वेक्ति जो चोब चरमो करता है बोलता है मतलब तुमो के अंदर क्या है सब जातें कि constitute अगला आता है आपका सोजद दोस्तों सोजद से कही बार परसन बने हैं और सोजद बहुत ही फेहमस ही जहां पर आपका होता है महंदी की मंदी यह पर है तो सोजद के अगर मैं बात करूँ तो सोजद के अंदर है महंदी की मंदी यह आपको'RE देखा आपने देखा हो कभी चीत आपने ट्रीक बनाएं नहीं बस देखा है लिंक करना से को दोस्तों इसी से जिंदगी चलेगी लिंक करने से सब कुछ याद आज कि कैसे लगाती? अपने पेरों को फेला लेती है और एक पाटा ताय में। उस पर रख लेती है फिर मेहन यंदि लगाती है या फिर क्या होता है? जैसे ही मेहन दी सूकने लगती मह्याला होती है? ऑपका होती है और उंका को नीज आजाती इतने मैं एक दो घंटे में में निसी सूख जाती तो जब मेंदी लगेगी महिलाओं के तो क्या गारे अरशो जाएगी तो सोने से क्या हो जाएगा आपका शोज़त सिंपल जा सिंपलोगी गर न भाई इसी प्रकार साव इसको याल रख सकते अब दोक्तों महिला जब मेंदिय लगाने अँरे टुं मुला में लिजाए तो फिर घंपी नि 얼굴에시면 धीन को बेसले जा है तो जहांपर सोने का प्रस्फनाई जहां पर भी मेंधी का प्रस्फनाई आपको शोजत लगाना है खीक मेंधी छोजत मुखा मिलेगाáz तोником सब्लाक सजाएक अब बात करते हैं माल्टा की दोस्तों माल्टा जो सब्द है ये माल्टा सब्द कौन से राज्य से लिया है माल्टा सब्द है पंजाब का ये रास्तानी सब्द नहीं है माल्टा सब्द है पंजाब का पंजाब का जब ये सब्द है क्योंकि माल्टा सब्द का गया पंजाब का पंजाब के सबसे पास कौन सा जिला पड़ता है सबसे पास हमने पास पड़ता है जो है सिरी गंगा नगर तो गंगा नगर की मंडी जो है वो है माल्ता आगे पन रचते हैं टमाटर दोस्तों दो चीजे एक तो है टमाटर एक है मतर दोनों की मंदी का हैं परती जेभण में परती यह आपको ध्यान रखना अगर आपने थेली से बाहर नीकर के नहीं रखें आप जिस फॉलic Castle में लाया घीलिशना कोड़ी में समनल न बस जाते हैं, बस जाएंगे, सड जाएंगे, तो बस जाएंगे, सड जाएंगे, तो क्या होगा, तो वहाँ पर ये होगा, टमाटर जहां आया, वो बस जाएगा, इसी प्रकार से, अगर उसी पोलतीन में अगर आपने मतर रख रखें, तो वो भी क्या हो जाएगा, बस जाए तो टमाटर कहा जाएगा टमाटर जाएगा बसी में और मटर जाएगा बसेडी में ठीक है इस परकार से आप इसको लिंक कर सकते हैं टमाटर जाएगा बसी में और मटर जाएगा बसेडी में अब आगे आता है तीनडा दोफ तो तीनडा की जो मंदी है वो भी जेपुर में य है क्योंकि वहाँ पर इसकी मंडी है तो तेंड़ा को आपको याद रखना है तींड़ा कहा जैपूर में मिर्च की मंडी है टॉंक में अब इसे प्रकार से आप इसको याद रखो Yes . जोते बच्चे होंगे वह क्या खाते पानी-पताउ से खाते हैं औरतें क्या काती है औरतें जब होती है वो क्या करते है पानी पता से ज़्यादा खाती है महिलाएं जो होती है तो उन्हें क्या करते हैं जो बड़े भुजर्ग होते हैं जिन्हें हम बाबा लोग कहते हैं जो बड़े भुजर्ग होते हैं वो क्या करते हैं उनको बा समझत मंढ़ीयों के लिंक अगर इस वीडियो का आफ एक दो बार देख लेगे और समझ लेगेके तो आपको एक भी चीज याद करने की दोतनी पड़ेगी और तमाम आपके जितने भी मंढ़ीयों के प्रस्ण हैं और पस्नों के प्रस्ण है वो हो जाएंगे तो दोस्तों important वीडियो था जो मैंने आपको दिया आसानी से आप इसको लिंक करके याद रख सकते हैं आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मुझे लखिए और भी वीडियो आपके इस प्रकार के रास्तान जीके से समंदित बना कर लाता रहूंगा फिलाल के लिए इतना ही बन कि बनी कर्ची कर दाना का आपको अना बना का सिर्फियो आपको लाचार कर रहना चारा इसाना का फिल myśतattum का ख़ियो हैं इस खब्सेट का इसाना ह Are Vibliagine झाल